हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका WEEKLY DEFENCE UPDATE के एक नए वीडियो में। तो चलिए देखते हैं इस वीक कौन-कौन सी defence न्यूज़ रही हैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट। नंबर 10, FINLAND nato में हुआ शामिल। रूस का पड़ोसी देश FINLAND आधिकारिक तौर पर उत्तर अटलांटिक संधि संगठन यानी कि nato में शामिल हो गया है। FINLAND इस सैन्य संगठन का इकतीसवां सदस्य बना है, जिसके बाद nato हेडक्वार्टर में पहली बार FINLAND का झंडा फहराया गया और ऐसी उम्मीद की जा रही है कि अगले कुछ महीनों में स्वीडन भी nato में शामिल हो जाएगा। बता दें कि यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद FINLAND ने स्वीडन के साथ nato में शामिल होने का आवेदन दिया था। उस समय तुर्की ने FINLAND की सदस्यता पर वीटो कर दिया था, लेकिन बाद में तुर्की ने FINLAND की सदस्यता को मंजूरी दे दी थी, लेकिन स्वीडन के नाम पर वह पीछे हट गया था। दरअसल तुर्की का कहना है कि FINLAND और स्वीडन दोनों उसके देश में सक्रिय आतंकी समूहों को मदद देते हैं, लेकिन स्वीडन और FINLAND ने इससे इनकार किया है। FINLAND की सीमा रूस से सटी हुई है, ऐसे में nato अब रूस के उत्तर में भी काबिज हो गया है। तो आप यह जानना चाहेंगे कि रूस को nato से क्या दिक्कत है? तो रूस को लगता है कि अगर उसका कोई पड़ोसी देश nato में शामिल हुआ तो nato देशों के सैनिक उसकी सीमा के पास आकर खड़े हो जाएंगे। दरअसल 1939 से 1945 के बीच दूसरा विश्व युद्ध हुआ, जिसके बाद सोवियत संघ ने पूर्वी यूरोप के इलाकों से सेनाएं हटाने से इनकार कर दिया था। 1948 में बर्लिन को भी घेर लिया गया था। इसके बाद अमेरिका ने सोवियत संघ की विस्तारवादी नीति को रोकने के लिए 1949 में nato की शुरुआत की। जब nato बना तब इसके 12 सदस्य देश थे, जिनमें अमेरिका के अलावा Britain, France, Canada, Italy, Netherland, Iceland, Belgium, Luxembourg, Norway, पुर्तगाल और डेनमार्क शामिल हैं। आज nato में 30 देश शामिल हैं। nato एक सैन्य संगठन है जिसका मकसद साझा सुरक्षा नीति पर काम करना है। अगर कोई बाहरी देश किसी nato देश पर हमला करता है तो उसे बाकी सदस्य देशों पर हुआ हमला माना जाएगा और उसकी रक्षा के लिए सभी देश मदद करेंगे। नंबर 9, चीन ने अरुणाचल प्रदेश के 11 स्थानों के नामों की लिस्ट की जारी। चीन ने अरुणाचल प्रदेश पर अपने दावे को पुख्ता करने के मद्देनजर नया हथकंडा अपनाया है। चीन ने तीन भाषाओं यानी कि चीनी, तिब्बत और पिनयिन में अरुणाचल प्रदेश के नामों की तीसरी लिस्ट जारी की है। ग्लोबल टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक इन 11 स्थानों में से 2 भूमि क्षेत्र हैं, 2 रिहायशी इलाके, 5 पर्वत चोटियां और 2 नदियां शामिल हैं। भारत पहले भी अरुणाचल प्रदेश के कुछ स्थानों के नाम बदलने के चीन के कदम को खारिज कर चुका है। भारत का कहना है कि अरुणाचल प्रदेश भारत का अभिन्न अंग है और हमेशा रहेगा। अरुणाचल प्रदेश के नाम बदलने से तथ्य नहीं बदलेंगे। यह नामों की तीसरी लिस्ट है। इससे पहले 2017 में अरुणाचल प्रदेश के 6 स्थानों के मानकीकृत नामों की पहली लिस्ट जारी की गई थी। 2017 में दलाई लामा के अरुणाचल प्रदेश दौरे के कुछ दिन बाद ही चीन ने पहली लिस्ट जारी की थी। चीन ने दलाई लामा की अरुणाचल यात्रा की काफी आलोचना भी की थी। इसके बाद 2021 में चीन ने अरुणाचल के 15 नामों की दूसरी लिस्ट जारी की थी। अरुणाचल प्रदेश को लेकर चीन के साथ लंबे समय से सीमा विवाद चल रहा है। भारतीय विदेश मंत्रालय के मुताबिक अरुणाचल प्रदेश की करीब 90,000 वर्ग किलोमीटर जमीन पर चीन कब्जा दावा करता है, जबकि भारत की ओर से साफ किया जा चुका है कि अरुणाचल प्रदेश भारत का अटूट हिस्सा है और रहेगा। इसके बावजूद भी चीन अपनी हरकतों से बाज नहीं आता है। नंबर 8, चीन जासूसी गुब्बारों को नियंत्रित करने में था सक्षम। एक रिपोर्ट में यह जानकारी दी गई कि जनवरी के अंत में अमेरिका के हवाई क्षेत्र में 3 बसों के आकार का एक संदिग्ध चीनी गुब्बारा देखा गया था।
एनबीसी न्यूज के अधिकारियों के हवाले से अपनी एक खबर में कहा कि चीन गुब्बारे को नियंत्रित करने में सक्षम था ताकि यह एकत्र की गई जानकारी को रियल टाइम पर बीजिंग भेज सके। रिपोर्ट के अनुसार चीन ने जो खुफिया जानकारी एकत्र की वह ज्यादातर इलेक्ट्रॉनिक संकेतों से प्राप्त की गई थी। यदि अमेरिका इस गुब्बारे से जानकारी भेजे जाने को रोकने के प्रयास नहीं करता तो चीन संवेदनशील क्षेत्रों से काफी खुफिया जानकारी एकत्रित कर सकता था। यह गुब्बारा सबसे पहले 28 जनवरी को अलास्का से अमेरिकी हवाई क्षेत्र में घुसा। अगले चार दिनों में इसने मोंटाना में वायुसेना स्टेशन के ऊपर उड़ान भरी, जहां अमेरिका के कुछ परमाणु आयुध रखे हुए थे। इस घटनाक्रम ने अमेरिका और चीन के बीच पहले से जारी तनाव को और बढ़ा दिया है। चीनी विदेश मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि यह गुब्बारा चीन से है और इसका उपयोग मुख्य रूप से मौसम संबंधी अनुसंधान के लिए किया जाता है। गौरतलब है कि अमेरिका ने 4 फरवरी को दक्षिण कैरोलिना तट पर अटलांटिक महासागर में चीन की इसी जासूसी गुब्बारे को मार गिराया था। नंबर सेवन, आतंकवाद के खिलाफ ऑपरेशन ऑल आउट चलाएगा पाकिस्तान। पाकिस्तान ने आतंकवाद के खिलाफ ऑपरेशन ऑल आउट लॉन्च करने की घोषणा की है। ऑपरेशन में प्रतिबंधित संगठनों के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। यह फैसला नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग में लिया गया है। इस मीटिंग की अध्यक्षता पीएम शहबाज शरीफ ने की है। न्यूज के मुताबिक बैठक में chief of army staff general Asim Munir, general Shamshad Mirza, केंद्रीय रक्षा और वित्त मंत्री समेत पाकिस्तान के टॉप सिविल और मिलिट्री अधिकारी शामिल हुए। इस ऑपरेशन के जरिए पाकिस्तान से आतंकवाद को जड़ से खत्म किया जाएगा। इसके लिए मिलिट्री के इस्तेमाल के अलावा राजनीतिक, डिप्लोमेटिक, आर्थिक और सामाजिक प्रयास भी किए जाएंगे। सरकार की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि इस ऑपरेशन को नए जोश और संकल्प के साथ लॉन्च किया जाएगा। इसमें सरकार के साथ जनता का भी साथ लिया जाएगा। पाकिस्तान के खैबर पख्तून में पिछले तीन महीनों में आतंकवादी हमलों में 127 पुलिसकर्मी अपनी जान गंवा चुके हैं। अधिकारियों के मुताबिक जनवरी में 116, फरवरी में दो और मार्च में नौ पुलिसकर्मियों की जान गई है। आपको बता दें कि पाकिस्तान में आतंकवाद दोबारा से बढ़ रहा है। पिछले साल नवंबर में तहरीक तालिबान यानी कि टीटीपी से पाकिस्तान सरकार की बातचीत टूट गई थी, जिसके बाद टीटीपी ने अपने हमले तेज कर दिए। उन्होंने खास तौर पर खैबर पख्तून में पुलिस वालों को निशाना बनाया है। नंबर सिक्स, चीन पूर्वी हिंद महासागर का करना चाहता है सर्वे। इंडिया टुडे की एक रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने पहली बार अपने जहाजों के जरिए 33 निश्चित सेक्शंस पर सर्वे की घोषणा की है। इसमें दक्षिण चीन सागर, ताइवान जलडमरू, पश्चिमी प्रशांत महासागर के साथ साथ हिंद महासागर के पूर्वी हिस्से भी शामिल हैं। चीन की ओर से कई ऐसे इलाकों का भी चुनाव किया गया है जो सुरक्षा के लिहाज से आशंका पैदा करते हैं। कुछ तो प्रशांत महासागर के क्षेत्र में अमेरिकी सैन्य ठिकानों, दक्षिण चीन सागर के विवादित क्षेत्रों व ताइवान और पूर्वी हिंद महासागर के बेहद करीब हैं। इससे भारत की नेशनल सिक्योरिटी को भी खतरा पैदा हो सकता है। फिलहाल चीन के शस्त्रागार में महासागर सर्वेक्षण के लिए टोटल सात से अधिक जहाज हैं। इतना दुनिया में किसी और देश के पास नहीं है। चीन ने हिंद महासागर क्षेत्र यानी कि इंडियन ओशन रीजन में अपने सर्वेक्षण जहाजों के लिए दो अहम स्पॉट आवंटित किए हैं। चीन की ओर से अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में स्थित भारत की ट्राई सर्विसेज कमान की निरंतर निगरानी को लेकर भी पहले से तनाव बढ़ा हुआ है। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के म्यांमार नियंत्रित कोको द्वीप समूह सागा और श्रीलंका के साथ घनिष्ठ संबंध है। यहाँ ताइवान और फिलीपींस के बीच एक गहरी खाई है जो पनडुब्बियों के लिए अहम मार्ग है।
आपने सुना होगा कि युआन वैंग सीरीज के जहाजों की हिंद महासागर क्षेत्र के भीतर समय समय पर लगातार चक्कर लगाने की आदत रहती है। अक्टूबर 2018 के दौरान युआन वांग सेवन जहाज ने हिंद महासागर में पूर्व स्थित क्षेत्र में अपनी पहली यात्रा की थी। पिछले साल अगस्त में भारत सरकार की लगातार अस्वीकृति के बाद भी युआन वांग फाइव श्रीलंका के हम्बनटोटा बंदरगाह के लिए रवाना हुआ था और यह सिलसिला आज भी जारी है। नंबर फाइव, इंडियन राष्ट्रपति ने भारतीय वायुसेना के लड़ाकू विमान सुखोई से भरी उड़ान। भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू शनिवार को पायलट रूप में नजर आई। असम की यात्रा पर गई तीनों सेनाओं के सर्वोच्च कमांडर श्रीमती मुर्मू सुबह तेजपुर वायु सैनिक हवाई अड्डे पर पहुंची और उन्होंने करीब आधे घंटे तक सुखोई थर्टी लड़ाकू विमान में उड़ान भरी। उड़ान भरने के थोड़ी देर बाद राष्ट्रपति मुर्मू के सुखोई विमान ने तेजपुर वायुसेना स्टेशन पर सुरक्षित लैंडिंग की। उनका विमान ब्रह्मपुत्र नदी और तेजपुर घाटी के ऊपर से गुजरते हुए वापस तेजपुर वायु सैनिक अड्डे पर पहुंचा। इसके साथ ही द्रौपदी मुर्मू ऐसा करने वाली भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति बन गई हैं। उनसे पूर्व पूर्व राष्ट्रपति प्रतिभा देवी पाटिल सुखोई में उड़ान भर चुकी हैं। उन्होंने 2009 में पुणे वायुसेना बेस से सुखोई फाइटर जेट में उड़ान भरी थी। इस विमान को 106 स्क्वाड्रन के कमांडिंग अफसर ग्रुप कैप्टन नवीन कुमार ने उड़ाया। विमान समुद्र तल से करीब दो किलोमीटर की ऊंचाई पर रहा और इसकी गति 800 किलोमीटर प्रति घंटे रही। श्रीमती मुर्मू सुखोई में उड़ान भरने वाली देश की तीसरी राष्ट्रपति और दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं। इससे पहले पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल कलाम, प्रतिभा देवी पाटिल भी इसमें उड़ान भर चुके हैं। नंबर फोर, ताइवान के पास चीन की मिलिट्री ड्रिल। ताइवान प्रेसिडेंट के यूएस दौरे से नाराज चीन की पीपल्स लिबरेशन army यानी कि पीएलए ने ताइवान के इर्द गिर्द इलाकों में सैन्य अभ्यास शुरू कर दिया है। यह मिलिट्री ड्रिल तीन दिन तक चलेगी। चीन ने ताइवान के राष्ट्रपति साई इंग वेन की अमेरिका विजिट के तुरंत बाद ये कदम उठाया है। चीन ने फुजियान प्रांत के पिंगटन आइलैंड के पास चार इलाकों में मिलिट्री ड्रिल शुरू की है। ये इलाका ताइवान के काफी करीब है। ताइवान की defence मिनिस्ट्री का कहना है कि पिंगटन आइलैंड के इलाके में चीन के आठ वारशिप और 42 फाइटर जेट दिखाई दिए हैं। सात अप्रैल को ही चीन ने अपने दो लड़ाकू विमान और शेनडोंग समेत तीन वारशिप ताइवान के पास तैनात कर दिए थे। नंबर थ्री, cds ने माना Indian Navy से अच्छी स्थिति में है पाकिस्तान की navy. भारत के chief of defence staff Anil Chauhan की एक रिपोर्ट कहती है कि समुद्र में भारत को चीन और पाकिस्तान से बड़ा खतरा है, लेकिन हम जिस अंदाज में अपनी तैयारी कर रहे हैं उसे देखकर लगता नहीं है कि हम उनका मुकाबला करने की स्थिति में हैं। जनरल चौहान ने ये बात parliament standing committee of defence को भेजी है। उनका कहना है कि नंबर्स के मामले में चीन की navy दुनिया में सबसे बड़ी navy है, जबकि पाकिस्तान अपने दोस्त चीन की मदद से जिस रफ्तार से अपनी navy को मजबूत करने का काम कर रहा है वो हमारी तुलना में बहुत ही ज्यादा बेहतर है। जनरल चौहान ने भारत की नौसेना का ब्यौरा देते हुए अपनी रिपोर्ट में बताया कि हमारे पास मौजूदा समय में 131 जहाज हैं। हमारा टारगेट 200 जहाज तैयार करने का है, लेकिन हम जिस रफ्तार से चल रहे हैं उसे देखकर इतना तो कह सकते हैं कि आंकड़ा 150 से 160 तक ही रह पाएगा। उनका कहना है कि जहाजों की संख्या के मामले में यह आंकड़ा अच्छा नहीं है। संसद के सत्र में रखी गई रिपोर्ट में जनरल अनिल चौहान ने कहा कि अगले चार पाँच सालों में चीन के जहाजों की तादाद 555 तक पहुँच जाएगी। रिपोर्ट में कहा गया है कि चीन के पास मौजूदा समय में 355 जहाज़ हैं। एक दशक पहले की बात की जाए तो चीन की नौसेना के पास 250 जहाज़ थे, लेकिन अपनी लगातार तैयारियों की वजह से उसका बेड़ा दुनिया में सबसे बड़ा हो चुका है। जनरल अनिल चौहान ने कहा कि चीन के पाँच से नौ जहाज़ हिंद महासागर में मौजूद रहते हैं। इसके अलावा रिसर्च से जुड़े उसके जहाज़ भी इस इलाके में सक्रिय हैं। जनरल अनिल चौहान का कहना है कि ये हमारी सुरक्षा के लिए बड़ा खतरा है। रिपोर्ट में पाकिस्तान के बारे में कहा गया कि उसकी तैयारी हमसे कहीं बेहतर है। वो 2030 तक अपनी navy को 50 फ़ीसदी और ज़्यादा मज़बूत कर लेगा। वो चीन की सहायता से अपने बेड़े को लगातार मज़बूत करने में लगा हुआ है। जनरल चौहान ने माना कि चीन और पाकिस्तान से भारत की कभी भी भिड़ंत हो सकती है। फ़िलहाल हमारी नौसेना के बेड़े की जो तादाद है वो काफ़ी नहीं है। हमें अपनी तादाद को तुरंत प्रभाव से बढ़ाना चाहिए। नंबर टू, यूक्रेन की मदद के लिए यूएस और nato का सीक्रेट प्लान हुआ लीक। यूक्रेन युद्ध से जुड़े कुछ दस्तावेज़ ऑनलाइन लीक हो गए। इन लीक हुए दस्तावेजों ने अमेरिका और nato की एक बड़ी योजना की पोल खोल दी है। दरअसल यूक्रेन युद्ध में रूस के खिलाफ यूक्रेन की मदद के लिए अमेरिका और nato एक योजना बनाई थी। इस योजना से जुड़े दस्तावेज़ ऑनलाइन लीक हो गए हैं। पेंटागन कथित तौर पर सुरक्षा उल्लंघन का आकलन कर रहा है। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक दस्तावेज़ ट्विटर और टेलीग्राम पर जमकर शेयर किए गए हैं और इनमें कथित तौर पर चार्ट और हथियारों की डिलीवरी, बटालियन की ताकत और अन्य संवेदनशील जानकारी के बारे में विवरण शामिल थे। रिपोर्ट में कहा गया है कि दस्तावेजों में जानकारी कम से कम पाँच सप्ताह पुरानी है, जिसमें सबसे हालिया की तारीख एक मार्च है। दस्तावेजों में से एक में यूक्रेन के 12 लड़ाकू ब्रिगेड के प्रशिक्षण कार्यक्रमों को संक्षेप में बताया गया है। इसमें कहा गया है कि इनमें से नौ को अमेरिका और nato बलों द्वारा प्रशिक्षित किया जा रहा था। रिपोर्ट के मुताबिक एक टॉप सीक्रेट लेवल दस्तावेज़ रूसी समर्थक सरकारी चैनलों पर प्रसारित किया गया था। दस्तावेजों में दी गई जानकारी में यूक्रेन के सैन्य नियंत्रण के तहत गोला बारूद के खर्च की दरों का भी विवरण शामिल है, जिसमें हमास रॉकेट सिस्टम, अमेरिका निर्मित आर्टिलरी रॉकेट सिस्टम भी मौजूद हैं, जो रूसी सेना के खिलाफ अत्यधिक प्रभावी साबित हुए हैं। नंबर वन, Indian Navy के युद्धपोतों में लगे anti submarine rocket R B U six hundred के एक्सटेंडेड वर्जन का हुआ सफल परीक्षण। Indian Navy के युद्धपोतों में लगे anti submarine rocket R B U six thousand के एक्सटेंडेड वर्जन का सफल परीक्षण किया गया है। इसकी टेस्टिंग डीआरडीओ ने की है। इसके पहले रॉकेट की रेंज पाँच किलोमीटर थी, जो अब बढ़कर दोगुनी हो गई है। ये ऐसा रॉकेट है जो दुश्मन की पनडुब्बियों को समुद्र के अंदर ही डिस्ट्रॉय कर सकता है। यह परीक्षण भारत के जंगी जहाज़ I N S Chennai पर किया गया है। इस रॉकेट सिस्टम को दुनिया की बीस सेनाएँ इस्तेमाल कर रही हैं। भारतीय नौसेना के कई जंगी जहाज़ पर यह सिस्टम तैनात है। इन जहाजों में Rajput class destroyer, Delhi class destroyer, Kolkata class destroyer, Visakhapatnam class destroyer, Talwar class frigate, Shivalik class frigate और कोमार्ता क्लास कार्वेट शामिल हैं। यह 213 मिलीमीटर कैलिबर वाला सोवियत जमाने का रॉकेट लॉन्चर है। इस रॉकेट लॉन्चर सिस्टम को सोवियत संघ ने बनाया था। इसका पूरा नाम R B U six thousand Sarmat है। यह 1960 और 61 में युद्धपोतों में लगाया गया था। यह ऑटोमेटिकली रिलोड हो जाता है। ये रॉकेट लॉन्चर एक, दो, चार, आठ और बारह राउंड के होते हैं। इसके लॉन्चर के मैगजीन की क्षमता 72 से 96 राउंड की होती है, यानी अगर चाहें तो दुश्मन की पनडुब्बी पर लगातार रॉकेट दागे जा सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत एंड टेक केयर।